Limits का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Limits जो है दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो लिमिट का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Limits, यानी कि एक से ज़्यादा लिमिट को हम Limits कहते हैं। और लिमिट का अर्थ होता है सीमा, पाबंदी, रोक, हद, प्रतिबंध, पार, दायरा, परिसीमा या सीमाबद्धता। तो एक से ज़्यादा सीमाओं, पाबंदियों को हम Limits कह सकते हैं। इसके अलावा लिमिट का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ वर्ब के रूप में करते हैं तो इसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Limits बनता है। और Limits का अर्थ होता है कि लिमिट करता है या करती है। और लिमिट करने का अर्थ होता है रोक लगाना, सीमित करना, पाबंदी लगाना, सीमाबद्ध करना, परिमित करना, घेरना या रोकना। तो Limits का मतलब हुआ कि रोक लगाता है या लगाती है, सीमित करता है या करती है, पाबंदी लगाता है या लगाती है, या इसी तरीके से रोकता है या रोकती है, या रोक देता है या रोक देती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि यह स्वीकार्य व्यवहार की सभी सीमाओं से परे है, तो आप कहेंगे this goes beyond all limits of acceptable behaviour. This goes beyond all limits of acceptable behaviour. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसे ब्रिटिश सत्ता की सीमाओं को रेखांकित किया, तो आप कहेंगे he outlined the limits of British power. He outlined the limits of British power. या अगर आप ये कहना चाहें कि ये प्रतिष्ठान आम नागरिकों की पहुंच से बाहर हैं, तो आप कहेंगे these establishments are off limits to ordinary citizens. These establishments are off limits to ordinary citizens.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।